चलिए कहानियों को आगे बढ़ाएं तो ठीक है? मान लीजे मैं आपको अगेन एक कॉश्चन दे रहा हूँ तुए प्लस बी गेज ट्री सी और आप से मैंने अभी वाइडिंग वाले कॉश्चन भी कर रहे हैं इसके पांच मोल हैं, इसके चार मोल हैं, इसके जीरो बताईए सबसे पहले एलार बताईए कौन है? पाइफ को किस से डिवाइड करेंगे? तू से ठीक है न? और फॉर को किस से डिवाइड करेंगे? वन से तो फाइफ को टू से डिवाइड करा कितना आया? 2.5 और 4 को 1 चकरा तो 4 जिसके लिए रेशियो छोटा होगा वो कहलाएगा क्या आपका एलाग तो यहाँ पर हमारे limiting reason क्या हो गया ए हो गया ठीक है जी बच्चों अब अगर मैं आप से पूछों की C के कितने मोल बनेंगे यहां B के कितने मोल बचेंगे थोड़ा सा वालिम बढ़ा दो ठीक है तो आपको second step भी लिखनी पड़ेगी क्या 5 माइनस 2X यह हो जाएगा क्या बच्चों 4 माइनस X और यह हो जाएगा क्या आपका 3X ठीक है ना आपने LR decide करी लिया है कोने LR A तो इस should be equals to कितना 2.5 तो यहां से B के बचे वे मोल 1.5 और यहां से 7.5 बस ठीक है कभी कभी question ऐसा भी हो सकता है calculate total moles left at the end of reaction what does it mean तब answer क्या होता calculate total moles at the end of reaction 9 हो जाता क्योंकि तब आपको दोनों को जोड़ना पड़ जाता 1.5 moles किसके हैं B के और 7.5 moles किसके हैं C के यह ना तो आपको reaction में देखना पड़ता मतलब question में language देखके आपको उस साथ जवाब देना पड़ता हो सकता question के इतना होता कि calculate moles of B at the end of reaction तब जवाब क्या होता 1.5 हो सकता question यह होता calculate maximum moles of C form when 5 moles of A and 4 moles of B react according to the reaction तब answer कितना होता 7.5 कुछ भी हो सकता बच्चों आरी बाद सभी को समझ में तो इस तरह से आपको करना पड़ेगा ठीक है शलो एक question और बढ़ता आता हूं फिर कुछ शब्दों कर लेते हो मान लीजे 5 A कर देता हूं अपने 4 B कर देता हूं ठीक ना और 6 C कर देता हूं और मैं आपसे बोल रहा हूं कि A के तो आपके पास 10 moles है और B के आपके पास 8 moles है ठीक है तो LR यहां पर 10 को 5 से डिवाइड कर आप 2 8 को 4 से डिवाइड कर आप 2 यहां कोई LR नहीं है क्योंकि दोनों ही खतम हो गए दोनों स्टाइचिमेट्रिक अमाउंट में हैं ठीक है तो ऐसा नहीं कि आप कसम खाके बेड़ जो मा कसम दो रियक्टेंड आये तो LR बताओंगा ही बताओंगा ऐसा नहीं है कभी कभी यह ऐसी चालाकी भी कर देगा जब दोनों के कोफिशेंट से माजाएंगे तो तब आ निकाल किसी को भी लेके निकाल सकते हैं अब अगर इस कोश्चन में आप से सी के मौल पूछेंगे तो यह एक तरह से सिंगल डियक्टेंड वाले कोश्चन है आप चाहो तो सब नहीं भी लिखो देखो आप एसे निकालों सी के मौल बलो क्याल करोगे six by five into ten किता 12 यह मैंने अगर किसे निकाला एसे अगर बी से निकाल लूँ तो six by four into eight तब भी कितना आएगा 12 समझें तो अगर वो स्टाइचिमेट्रिक अमांट में हो गए तो यह तरह सिंगल डियक्टेंड वाले कोश्चन है और चाहो तो आप second step भी लिखके कर लो क्या लिखते 10 minus five x eight minus four x और six तो मैं आपको सब टेक्निक्स बता दे रहा हूं उसके बाद सवाल किस टेक्निक्स से करना है वो आपकी मर्जी है वो सकता है कि आपको सवाल करना ही नो बोले टेक्निक तो जाए भार में सब तो करेंगे ही नहीं सबसे पहली बात तो वो अलग बात है मैं आपको सब तरीके बता दे रहा हूँ कि इस तरीके से होते हैं सवाल इनी को हम स्टाइचियोमेट्रिक बोलते हैं इससे भी आप देखो अगर 0 करोगे तो यहां से भी आपकी X की वैल्यू कितना 2 यहां से भी 2 और X को 2 रखोगे तो 6 2 जाए 12 हो जाएगा ठीक है जी तो अगर वो स्टाइचियो इनी को स्टाइचियोमेट्रिक रेशियो में ही हो गए तब हमारे लिए कोई भी एलार नहीं है तब हम चाहें तो सेकंड इस्टेप बिना लिखे भी एंसर निकाल सकते थे ठीक है हमें एक्जाम में आया भी तो बच्चों है तो आप गला जो टेस्ट होगा उसमें तो फिर भर भर के आएंगे इसके उपर कोईचियों क्योंकि अगर मुझे फिदिकल के मान लीजे बंदरा कोईचन मनाने होगे तो मैं तीन चार कोईचन तो अभी तो इतना ही पड़ाना है ना में मैं एलार पर डालूँगा बड़ एक्जाम में तो हाड्ली एक कोश्चन आएगा अब उसे आपको सही करके आना है इतना सा है उसके लिए ही हम बस इतनी प्रैक्टिस कर रहे हैं ठीक है चलो वन लास्ट कोश्चन इस तरीके से फिर में वर्डिंग वाले कुछ कोश्चन दे रहा हूं ताकि एक और आइडिया मिल जाए शिक से प्लस कभी भी नहीं आने वाल है बट क्लास में तुम प्रैक्टिस के लिए करी सकते हैं मान लिजे 8D प्लस E अब मैं आपसे बोल रहा हूं कि आपके पास A के तो 1.2 मोल से B का आपके पास 1 मोल है C के आपके पास 2 मोल है सबसे पहले मुझे LR बताईए पीछे इत्ता तो समझ में आ रहा रहा बच्छों इत्ता समझ में आ रहा है LR निकालने के लिए के लिसको क्या करना इससे डिवाइड करना बस वही LR होता है ना ठीक ना तो 1.2 को हमने किस से डिवाइड करा 6 से कितना आया पॉइंट बोले सरे डिवाइड डिवाइड हमको नहीं आता है यह सब आप करो देन वी विल डिसाइड कौन है LR क्या एक्जाम में भी धाना लेके जाओगे क्या नहीं तो जवाब का आ रहा बच्छों शबको डिवाइड करके बता ना 1.2 को 6 से डिवाइड करा तो 0.2 ठीक है 4 को 1 को 4 से डिवाइड करा तो 0.25 और 5 क्या है अगला 2 को 5 से डिवाइड करा तो कितना 0.4 आया समझ में तो सबसे कम वेल्यू किसके लिए आई एक के लिए इसलिए आपको इसे LR बोलना है समझे जो नए बच्चे उनको भी आ रहा समझ में तो पुराने भी ऐसे लेक्ष्टर समझ में आ जाएंगे क्योंकि इसी तरह से पढ़ाए गए अब सेकंड इस्टेप के से लिखते हैं बच्चों इसका को फाइफ था इसलिए मैंने इसमें से माइनस करा रियक्टेंट का मतलब क्या होता है जो रियक्ष्टन में खतम होता है तो इसलिए मैनस कर रहे है ठीक है 1.2 में से माइनस इसका मतलब क्या है इस रियक्ष्टन को मैंने एक के कितने मोल लेकर 1.2 B क्या 1 और C के 2 मोल लेकर शुरू किया था तो कुछ मोल क्या हो गए होंगे खतम हो गहए होंगे इसलिए इसलिए सेकंड स्टेब हम लिखते है 1.2 में से माइनस करेंगे 1 में से भी माइनस क्या माइनस करेंगे इसका coefficient 6 है तो 6X इसका 4 है तो 4X इसका 5 है तो 5X और इसका 8 है तो 8X इसका X ठीक है? इसके बाद हम जो LR होता है उसको क्या कर देते हैं? 0 और उससे हमें किसकी value पता पड़ जाती? X की और ये वही होती है जो उपर हम ratio में अल्रेडी वैसे भी निकाल चुके होते हैं तो आपको X की value आगे कितना? 0.2 अब पूट कर दो 4 x 0.2 कितना? 0.8 और 1 में से गया तो 0.2 ठीक है? तो अगर हमारा question ये होता LR कोन है तो क्या जवाब देते? A हमारा question ये होता B के कितने मोल बचेंगे at the end of reaction क्या जवाब देते? 0.2 X को हमने यहां 0.2 रखा तो 5 into 0.2 1 और 2 में से बन गया तो 1 तो हमारा question ये होता C के कितने मोल बचेंगे तो 1 ये ना? D के कितने मोल बचेंगे? X को 0.2 रखा तो 1.6 और E के कितने मोल बचेंगे? 0.2 क्या ही मेरी बार सभी को समझ बे? मुझे जितना ग्यान था उतना ग्यान मैं आपको पूरा देने की कोशिश कर रहा हूँ अब कोन कितना ले रहा है? ठीना? 90 डिग्री पे ले रहे हो इदर से सुना इदर ले गए दिमाग में तो अब आप उन 90 पर ले जा रहे हो कि 180 है न आप कही महानात्मा होंगे सर न 90 पर न 180 पर सर हम तो एक्यूट एंगल पर ले जा रहे हैं हम तो अप्ट्यूस पर ले जा रहे हैं उससे भी कोई भला होने वाला नहीं है भला 90 पर ही होगा तो इसलिए एक्जेक्ली अंगल मेंटेन करो कितना 90 ठीक है चलो बड़े आके अब मालो में शब्दो आले कॉश्चन दे रहा हूं लिखो चब्दो वाले कॉश्चन में मुझे कोई रियक्शन देने की जरुवत नहीं है पहला कॉश्चन अगर एच्चेल के साथ रियक्श करेगा तो क्या होगा अभी पूछ रहा हूं बोले नहीं अब अब हम तेरा चेहरा नहीं देखेंगे तुने बोला लिखो ताब नीचे ही देखेंगे मैं फहले पूछ रहा हूं चेहरा नहीं पथन दे तुम्हें पलेट के बोलता हूं नहीं अचेल के साथ तो नहीं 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 रहे हो भाईया कैमरा थोड़ा तो एड़्जेस्स करना पड़ेगा आपको थोड़ा बद तो आगे पिछे घुमूँगा मैं दिखाई दिया कितना सोना तुझे रब ने बनाया दिखाई दिया चेहरा मोले साथ ऐसे गंदा मजाक मत करा करो क्लास में तो हम क्या बोल तो हम क्या बोल रहे हैं बच्चो ने ओएच क्या एक्सिल से रियक करेगा क्या रियक करेगा पहला कुश्चर क्यों करेगा एक एसिड और एक बेस है दुनिया की सबसे फास्स रियक्शन अगर आपसे कोई पूछे तो वो है एने ओएच और किसकी एसियल की जिन्हें हम कुन सी रियक्शन बोलते हैं नूटिलाइजेशन रियक्शन ये तनी फास्स रियक्शन है कि ब्रह्मा जी श्रष्टी के करता धरता है पता ही होगा ब्रह्मा जी नहीं ये श्रष्टी बनाई है ठीक ना ये ब्रह्मा जी भी इस रियक्शन को होने से रोक नहीं सकते अधिकार ही नहीं है जब तक उपर सो नीचे आएंगे तब तक रियक्शन स्वाहा हो चुकी होगी तो वर्ल्ड की फास्टेस्स रियक्शन आगे हमें जरुत पड़ेगी भी वो है आइसेड बेस रियक्शन थी न तो एने ओएच की एस्चिल के साथ रियक्शन होगी क्योंकि आगे हमें हलाकि इन और इक्सर पड़ा रहे हैं बट मिलको भी कुछ बाते तो करनी पड़ेंगे रियक्शन की तभी तो मोल कॉंसेट के कोश्चन बनेंगे ठीक है जी तो एने वेच के साथ रियक्शन होगी या आगे है तभी को समझ में एंड वाट प्रोड़क्ट विल भी फॉर्म एने एल प्लास एच्टो आप अलग बात है कुछ बच्चों को नहीं बता होगा हो सकत है तो में बताते चलूँगा बच्च साथ में जनकर ये भी दिदू कि ये शायद सेवन एट से ही रियक्शन चोटी-चोटी चालू हो जाती है ना पांच वी छटी में तो मेटल नॉन मेटल क्या होते हैं इंट्रोड्यूस हो जाता है तो अलग बात है कि हम ग्यारवी बार सबसे नहीं पढ़ लेते हैं तो मेटल की क्या हो कात है उससे भी निप्ट हैंगे जब आएगी ठीक न तो आपको ये सब चीजें पता पढ़ दी चाहिए क्योंकि हमें जरुबत पढ़ेगी अब मैं उसी को पर कॉश्चन दे रहा हूं बच्चों लिखो कि 80 ग्राम ओफ एन ओ एच एट जिरो हाँ जब तक हम तीन बार नहीं बोले तब तक दिल को चैन नहीं पढ़ता है मैं 80 बोलूँगा 80 उदर से आवा जाई एक उदर से 80 बोले डाउट डाउट नहीं रहना चीज़िए सर 80 ग्राम ओफ एन ओएच रिएक्स विद एटी ग्राम ओफ एन ओएच रिएक्स विद 98 ग्राम ओफ एच टू एसो फोर मैंने चला की कर दी मैंने एन ओएच और पूछा क्या था आप से है से एक्सियल और मैंने दे दिया क्या एच टू एसो फोर तीन ग्राम ओफ एच रिएक्स विद क्या आपका 90 ग्राम ओफ एच टू एसो फोर ठीक है 98 पोला मैंने मैं बोलीक खुदी बोला इन पान यह बोलोगे तो दिल को चैन कहा ही बढ़ता है खाना तो ना हजम होगा घर जाके 98 पोला था अब और वह एड तुमने बोले नहीं दिया तुमने पहले चिला दिया 90 के बाद 8 तो आगे बोलना पड़ेगा ना, इन्होंने बीच में चिला दिया, 98 बोला था रहे इरवानी, अब के से 90 हुआ, तो लेट में फिनिश फर्स्ट कोश्चन, 98 ग्राम उस क्या आपका, H2SO4, और आप से कह रहा है, कैल्कुलेट, Calculate, mass of Na2SO4 form, mass of Na2SO4 form and mass of excess reagent left, calculate mass of Na2SO4 form and mass of excess reagent left. मा ओंगा। कि हुआ है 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 अगर थुटे सब बच्चे ओनलीन इतने हैं बटाते नहीं इतने बुलेसर कोर्स खरीद लिया बस अब क्या आप देखते रहेंगे जब मर्जी होगी करें बच्चों क्या रीक्शन दीक होगे बच्चों इतना ही है मोल कॉंसेट अब मुझे बस इतना है तो एक दो चोटी जोटी टर्म्स और बाकी है वो अलत बात है तो अधर्वाइस मोल कॉंसेट इतना है तो एन्यों एच्चों केसे लिखेंगे किस रेशो में रियक्शन करेंगे यह जान देना आपको रूल भी वताते चलूं बच्चों क्यों कि आगे आपको इन और अगनिक में वैसे भी कुओ process बैiri लिखेंगे अ एस एक्षिड रियक्शन क्या देता है अ है देता मारता आपको माये चिद जाहां में ने में दुश्मन अगर कोई है तो वो केवल तो पानी को बनना भी हो तो किस से बनेगा एच्प्लस और दोनों मिलके क्या बनाते हैं अगर वेस्ट को बैलेंस करने की कभी जरूवत पड़िए आपको तो आपको यहीरूल लगाना है जितने ह्ट प्लस होने उतने ही ओ एहां कितना है एक और एक कितना है दो क्रॉस रखा कर दो यह वन आपको दीखेगा नहीं बच्चो नि से मल्टिप्लाय करने की जरूवत नह तिन अगर OH और H बराबर होते हैं तो मैं cross multiply नहीं करता लाइक मैं ओर reaction बता हूँ बच्चो अगर मैं आपसे बूलता HCl के साथ करा तो आपको cross multiply की जरुवत ही नहीं थी क्यों? एक OH है एक है तो आपने सीधे क्या reaction लिखी थी? NaCl प्लस H2O तो यह रूल समझे लेना बच्चो क्योंकि आपको reaction की balancing आनी चाहिए ठीक है मालो मैं NaOH की जगे KOH लेता हूँ और मैं बोलता है H3PO4 के साथ इसकी reaction तो OH है है H कितने है? तीन तो आपको क्या करना पड़ेगा बच्चो इसको cross multiply करा तो तीन हो गए ठीक है जी? अब salt क्या बना होगे? K3PO4 प्लस क्या? 3H2O ठीक है जी? तो हमने प्रीमियर कोर्स जो एक्चली 12 बैच है बोला ही हम 11 भी पूरा पढ़ाएंगे 11 इसलिए पढ़ा रहे बटा मोल 11 का ही topic है वो पूरा basic से पढ़ा रहे है हर एक की understanding होती चले माल लीजे मैं acid तो लेता बच्चों H2SO4 और base लेता अलो होल थ्राइज अब क्या करते आप? अब OH कितने हैं? 3H कितने हैं? 2 क्या करोगे? cross multiply क्यों क्यों बराबर नहीं cross multiply से दोनों क्या हो जाएंगे? बराबर इधर किसे multiply करूँ? तो अब OH कितने हो गए? 6 जो नहीं बोलेगा उसको फीड़े पढ़ेंगे जह वायरस पढ़ेगा उसको ठीक है ना और इधर 3 करा तो कितने हो गए? 6 हो गए बराबर हो गए तो 6 mol तो मैं किसके बना दूँगा? पानी के पानी के बाकी क्या बच्छा? दो अलुमिनियम बच्छे हैं और 3 तो इनसे क्या बन जाएगा फॉर्मूला? आल्टू, एसोफॉर, ओल्ट्राइस जो बच्छा है उनसे सॉल्ट बना दो तो हमें मोल कॉंसेप में रियक्षिन भी समझाते वे मुझे चलना है कमबर्शन और हाइड्रोकारबन को कैसे बैलेंस करते हैं? ऐसिड बेस रियक्षिन को कैसे बैलेंस करते हैं? लियर हुआ इनसे प्रिवेस आले कोश्छन में मुझे मजबूरी में करना था सबके मोल देने थे तो कोशन ही दी हो गया मास दूगा तो थोड़ा कोशन लेंदी हो जाएगा पहले आपको मास से क्या निकालना पड़ेंगे मोल 80 को हमने किससे डिवाइट करा 40 कितने मोल 98 को किससे डिव हो गए खतम तो आप मुझे किसके मोल निकालने है एने टू एसो फो डारेक बोल दूँ है ना इसका एक मोल है तो इसका भी एक मोल आप मास निकालना था है ना तो हमारे दो कोश्चन थे मास ओफ एक्सेस डिजन लेफ्ट पूछू तो जीरो बचा ही नहीं और पहले वाले का एंसर एने ट वन मोल है मास निकालोगे तो इसका मोलर मास 142 तो आपका एंसर हो जाएगा 142 ग्राम इस एक सो बैयालिक्स ग्रा मास 142 ग्राम जो कि कर बड़े हागे अगला कोश्यन लिखते है बच्चो लिखो 32 ग्राम ऑफ CH4 एक बार बोलते हैं ने चेन नहीं पड़ेगा न थेटीटीटू ग्राम ऑफ CH4 कितना ध्यान रखता है वेटा मेरा तो छोड़े क्लास के हाथ पर भी दबा दिया कर ठख जाते हैं 32 ग्राम ऑफ CH4 एक्स विद 32 ग्राम ऑफ CH4 एक्स विद 80 ग्राम ऑफ ऑक्सिजन बच्चों कैलकुलेट मास ऑफ चीओ टूफ फॉप एक्स विद एक एक्स विद ग्राम ऑफ इसे पर एक एक लाइन के सिंपल सिंपल कोशन आते हैं बच्चों और अगर हमें एक कोश्चन आ गया समझे में तो हर कोश्चन बन जाना चाहिए कि मोल कॉंसेट इतना ही होता है बच्चे इतने सारे ओनलाइन वाले तुम भी जवाब लिख दो रहे समझ में आरा की नहीं आरा संजीवनी वेरी गूड बच्चा ने जवाब दिया था सर हम रेगुलरली क्लास करेंगे और विल मेक यू प्राउड बस यही इच्छा है बच्चों समझ में आरा है मजा भी आरा है बाकी लोग सो रहे हैं रोज सहीर दंजली विवेक सिया सब सो रहे हैं बाकी तो दीपक शिवांगी रोबाब जागा अंजली जागी सिया जागी क्या करें बच्चों पापस पहले क्या करने पड़ेगी बैलेंस रियेक्शन चीएच फोर अब हमें मनी मन पता होना चाहिए कि हाइडरो कार्बन के लिए कितना एकस प्लस वाई बाई फोर एकस कितना है वन वाई कितना है फोर वन प्लस 4 by 4 मतलब 4 by 4 कितना होता है 1 मतलब इसको जलाने के लिए मुझे oxygen के कितने mole 2 mole तो ये अगर आपके मेरी बाते हैं जो combustion of hydro carbon समझवा चुका है अब कोई भी question है बच्चों तुरंट लिखना है हमें और क्या बना देना है x co2 x1 है तो x co2 और water कितने y by 2 h2o ये combustion की general reaction आप याद रखोगे तो आप ही का काम आसान हो जाएगा कहाँ चुप गई है ना cx hy plus x plus y by 4 o2 gives x co2 plus y by 2 h2o ठीक है तो ये हम लिख चुके थे तो इससे y4 था तो y by 2 मतलब 2 moles of इसके h2o था अब मैंने question बच्चों आपको mass में दे दिया है 32 gram of ch4 का मतलब 2 mole कैसे निकाले 2 mole 32 को divided by 16 16 क्या है molar mark क्योंकि number of moles हम किस formula से निकालते हैं given mass upon molar mark फिर क्या करा oxygen के कितने gram 80 80 को किसे divide करा 32 तो ये आगे कितने moles 2.5 तो पहला काम ये करना पड़ेगा बच्चों दो reactant आते ही और LR देखें कोन है LR oxygen CH4 कहां से हुआ 2 को 1 से divide करोगे और 2.5 को 2 से छोटा कोन आएगा 2.5 को 2 से divide करने वाला तो ये क्या हो गया मेरा LR ये 0 ये 0 second step क्या लिखू फिरवानी जी संगर्ष करो हम तुमारे साथ है और क्या मैंने तो इत्ती देर करने के लिए दिया था मालूम पड़े बापस भी मुझे ही करना है तो जिसे ही में कोश्चन दूना तुम गाना गाना चालो करें तुमारे साथ हैं में संगर्ष करता रहूँगा तो 2 माइनस के आपका एक्स अगली स्टेप 2.5 माइनस 2 एक्स एक्स और 2 एक्स सही है जी अब किसको 0 करूँ अलार मतलब O2 तो यहां से मुझे एक्स पता पढ़ गया कितना बच्चों 1.25 सही है आप जैसे चाहो तो 5 by क्या लिख सकते हो 4 भी इतना ही होता न सही है मैंने बोला था न क्यल्कुलेशन बच्चाने के लिए तो अगर CO2 के मोस पूछ था तो एंसर कितना होता 5 by 4 बट मैंने मोस नहीं पूछा बच्चों क्या पूछा है मास तो 5 by 4 इंटू कितना करोगे 44 मतलब कितने ग्राम बना 55 ग्राम अगर मैं H2 के मोस पूछू थो कितने 5 by 2 तो अगर मैं मानलो H2 का भी मास पूछ था आप से तो H2 का मास कितना 5 by 2 इंटू 18 मतलब 45 ग्राम तो यह जी यहां पर तो क्या होता X को अगर मैं 5 by 4 रखता तो CH4 की कितने मोस बचते 3 by 4 तो इस से में CH4 का बचावा मास 3 by 4 इंटू कितना 16 मतलब कितने ग्राम 12 ग्राम तो यह वो होना भी चाहिए था बहिया एक लाव है हमारा कुन सा लाव law of conservation of मास इसके कितने ग्राम थे 32 इसके कितने 80 टोटल कितना हो गया 112 आप देखलो आखरी में भी टोटल मास 112 यह 55 प्लस 45 प्लस 12 आउक्सियन खतम हो गया ठीक है जी तो आपसे बच्चों एक्ञाव में कोई एकसा कवार्ट यहाओ तो यह डिया कुछ यह क्लास के लिफ और प्रेक्टीच के लिए सब पार्ट कर व अरो मोस पोरो सकता मास भी पोरो सकता है एक्ञाव में एकसा कोज मौर्ट यह की था कया पूचा था merde में चैलकुलेट मास ऑफ सी ओ टू फॉर्म जाना वन दिस त्री एक तो हमारा एंसर केल फिफ्टी फाइव था बड़ा प्लास में कर रहे हैं तो बाकी चीजें भी हम साथ में लिखते चल रहें ठीक है